नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, जिंदगी के सबसे बेहतरीन पल गुजरेंगे दिनांक 20 जून से लेकर 30 जून तक, यानी कि मित्रों जून माह के आखिरी 11 दिन। मित्रों, कलयुग में पहली बार ऐसी अनोखी घटना होगी कि बैठे बैठे राजा बन जाओगे, जो चाहोगे वो मिलेगा। जी हाँ, आने वाले यह 11 दिन व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं और क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो मित्रों, हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वहीं वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ना ही कमेंट बॉक्स में जय माता दी भी अवश्य लिख दीजिएगा। तो चलिए मित्रों, आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बढ़ते हैं अगले 11 दिनों के महत्वपूर्ण राशिफल की ओर। मित्रों, वीडियो में बताई गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ऐसा वीडियो बार-बार नहीं बनता है। समस्त ग्रह गोचर के आधार पर इस राशिफल का निर्माण किया गया है। तो आइए अब बात करते हैं। तो मित्रों, जरूरी काम समय पर पूरा होने से आप खुश रहेंगे, क्योंकि ऐसा समय आपके ग्रह निर्माण कर रहे हैं। खुश रहेंगे, मानसिक शांति मिलेगी और किताबें या अच्छी चीज़ें पढ़ने में आपका वक्त बीतेगा। अर्थात कहें तो सुख शांति से आपका समय व्यतीत होगा और खुद के विकास के लिए स्वार्थी होना जरूरी है। नकारात्मक लोग आपका अहित करने की कोशिश करेंगे, हालांकि थोड़ी सी सावधानी बरतने से आप पर इन बातों का असर नहीं होगा। आपको इन बातों पर ध्यान नहीं देना है। कभी-कभी ऐसा लगे कि सब कुछ होते हुए भी कुछ अधूरा है, तो ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। कुछ समय आध्यात्मिक गतिविधियों में आप व्यतीत करेंगे और आपके इनकम में बढ़ोतरी होगी मित्रों, परंतु साथ ही खर्चे में बने रहने से सेविंग नहीं हो पाएगी और कोई शुभ समाचार की प्राप्ति होगी, परंतु अपने पार्टनर व कर्मचारियों की हर गतिविधि और हर क्रियाकलाप को नज़रअंदाज ना करें, क्योंकि कभी-कभी छोटी गलतियों को नज़रअंदाज करना आपके लिए सबसे बड़ा नुकसान होता है। आपको बता दें कि कोई शुभ समाचार की प्राप्ति होगी।
और सरकारी सेवारत लोगों के ऊपर कार्यभार रहेगा। वहीं आपको बता दें मित्रों कि आपका घर परिवार को प्राथमिकता देना घर का वातावरण मधुर बनाकर रखेगा। प्रेम प्रसंगों में नजदीकियां आएगी और घर के किसी वरिष्ठ व्यक्ति के स्वास्थ्य में परेशानी हो सकती है, तो नियमित रूप से मेडिकल चेकअप आदि अवश्य करवाएं। वहीं आपको बता दें कि समय के शुरुआत में कुछ दिक्कतें भी रह सकती है, परंतु आप अपनी प्रतिभा व ऊर्जा द्वारा हर परिस्थिति का सामना करने में समर्थ रहेंगे। खास तौर पर महिला वर्ग के लिए समय उत्तम चल रहा है, इसलिए अपनी क्षमताओं का भरपूर प्रयोग करें। पैतृक संपत्ति संबंधित कोई मसला चल रहा है तो आपसी सहमति अथवा किसी की मध्यस्थता से हल करने की कोशिश करें। आर्थिक मामलों में बजट आदि में खास ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि बजट जब तक आप सही नहीं बनाएंगे, बजट का ध्यान नहीं रखेंगे, तो अन्यथा ऋण लेने की नौबत आ सकती है। व्यवसायिक गतिविधियों को और अधिक बेहतर बनाने के लिए आपके किए गए प्रयासों के सकारात्मक परिणाम आपको जरूर मिलेंगे। कामकाज को लेकर की गई कोई यात्रा का उत्तम भविष्य का रास्ता भी खोल सकती है। युवा प्रेम प्रसंगों में पड़कर अपने करियर के साथ कोई समझौता ना करें और घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन्न हो सकता है और प्रेम प्रसंग में पड़कर अपना समय आपको बिल्कुल भी व्यर्थ नहीं करना है। मित्रों, मौसमी बीमारियों से सतर्क रहना है, इसके लिए अपना खान पान व अपनी दिनचर्या को एक दिन सुव्यवस्थित रखें। किसी दीर्घकालिक लाभ की योजना पर काम शुरू हो सकता है और पिछले कुछ समय से चल रही चिंता से भी आपको राहत मिलेगी। आपकी सफलता का रास्ता खुल सकता है, जिसमें लाभ प्राप्ति के साथ साथ उत्साह व ऊर्जा का संचार होगा। मित्रों, व्यापार तथा पारिवारिक गतिविधियों के बीच तालमेल बिठाने में कुछ परेशानी महसूस करेंगे। आप अपरिचित व्यक्तियों पर भरोसा ना करें, इससे आप बैठे बिठाए मुसीबत में पड़ सकते हैं। कोई झूठा आरोप या कोई कलंक भी आप पर लग सकता है, जो आपकी बदनामी का सबसे बड़ा कारण बनेगा। किसी अधिकारी या राजनीतिज्ञ से मुलाकात होने पर आपको कई व्यवसायिक कार्य भी हल हो जाएंगे। और मित्रों, कोई बड़ी डील या बड़ा ऑर्डर मिलने से मित्रों आपको कई सारा लाभ होगा। आप देखेंगे कि आपके लाभ की स्थिति आगे चलकर नहीं रुकेगी, इसलिए अपने संपर्क सूत्रों को और अधिक मजबूत करें और नौकरी में कोई महत्वपूर्ण कार्यभार की वजह से आपको काम भी करना पड़ सकता है और काम के नीचे आप दबे भी रहेंगे।
आपका अनुशासित व्यवहार घर परिवार में बेहतर सामंजस्य बनाकर रखेगा, परंतु प्रेम संबंध आपकी बदनामी का कारण बन सकते हैं, इसलिए सावधान रहें। स्वास्थ्य में किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं रहेगी, परंतु फिर भी आपको लापरवाही नहीं करनी चाहिए। घर में किसी मांगलिक प्रसंग व शुभ आयोजन की प्लानिंग बनेगी। पिछले काफ़ी समय से चिंता चल रही थी और उस चिंता के तले आप दबे हुए थे, तो वह भी अब दूर होगी, क्योंकि अब आपका नसीब चमकने वाला है। नवीन कार्यों की प्रगति भी बनेगी और आपकी बौद्धिक क्षमता की भी लोग सराहना करेंगे। कुल मिलाकर मानसिक सुख शांति यह समय आपको प्रदान करेगा और इस समय व्यर्थ की गतिविधियों में अत्यधिक खर्च होने का भी योग बना हुआ है। आपको आपके कुछ लोग काम में रुकावटें व अवरोध उत्पन्न कर सकते हैं, इसलिए किसी की चिकनी चुपड़ी बातों में ना आए और अपनी काबिलियत और अपनी कार्य क्षमता पर ही विश्वास रखें। मित्रों, प्रॉपर्टी संबंधित बिजनेस में महत्वपूर्ण डील हो सकती है और व्यवसायिक प्रतिद्वंदियों की गतिविधियों को बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। सरकारी सेवारत लोग क्लाइंट के साथ किसी भी तरह के वाद विवाद में ना पड़े और मानहानि की भी मित्रों आशंका है। परिवार में बड़े बुजुर्गों का स्नेह और आशीर्वाद बना रहेगा। प्रेम प्रसंगों में नज़दीकियां आएगी और अत्यधिक भागदौड़ तथा मेहनत का असर आपके स्वास्थ्य पर पड़ सकता है, तो थकान और कमजोरी जैसी स्थिति आपको महसूस हो सकती है। कामकाज में व्यवस्था के अलावा आप परिवार व दोस्तों की मौज मस्ती में व मनोरंजन में भी समय व्यतीत करेंगे। कहीं से गिफ्ट में कीमती चीज़ मिल सकती है और पारिवारिक सदस्यों के साथ भविष्य संबंधित गतिविधियों को लेकर कुछ योजनाएं बनेगी। लेन देन के मामलों को लेकर किसी के साथ वाद विवाद की स्थिति बन सकती है, तो गुस्से की बजाय शांति से समस्या का हल निकालें और कानूनी मामलों में बिल्कुल भी लापरवाही ना करें। अपने कार्यों में अनुभवी व्यक्तियों की सलाह आपको अवश्य लेना है, क्योंकि अनुभवी व्यक्तियों के सानिध्य में रहकर ही आप कुछ नया सीखने का प्रयास करते हैं और यही नई तकनीक आपके कार्यों को सफल बनाती है। लेन देन के मामलों को लेकर किसी के साथ वाद विवाद की स्थिति बन सकती है, तो गुस्से की बजाय शांति से समस्या का हल निकालें और कानूनी मामलों में लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। अपने कार्यों में अनुभवी व्यक्तियों की सलाह आपको अवश्य लेना है और बिजनेस में विस्तार की योजना पर काम शुरू होगा।
नई मशीनरी व नई तकनीक आदि का प्रयोग संबंधित कार्य प्रणाली पर विचार विमर्श होगा। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। और दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी मित्रों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा। वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा, वह पास में वह घंटी भी अवश्य दबा दीजिएगा।